नमस्कार दोस्तों, मैं लवकुश स्वागत करता हूं आपका आप ही के यूट्यूब चैनल Paisa banao में। दोस्तों देखिए, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हमारा urja global के बारे में। जब से urja global को एक पार्टनरशिप इन्होंने की है, क्या बोलते हैं हमारा जो टेस्ला है उसके साथ, तब से इसके शेयर प्राइस में हमें जंप देखने को मिल रहा है और कल इसने 20% का अपर सर्किट लगाया है। और अभी हम देखेंगे कि कहाँ तक हमारा शेयर जा सकता है। कई कमेंट्स आ रहे हैं कि क्या अभी इसमें इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए, तो सारी चीज़ देखेंगे। बस वीडियो में आप बने रहिएगा। 5-7 मिनट की ये वीडियो होने वाली है, वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, तभी सारी चीज़ें आपको ये समझ में आएंगी। तो देखिए, सबसे पहले तो कहना चाहूँगा कि वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि ऐसी ही वीडियो हमारे चैनल पर आपको मिलती रहती हैं। साथ ही साथ मार्केट की फ्री अपडेट पाने के लिए हमारा आप व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है। तो देखिए, सबसे पहले तो हम देख लेते हैं जीडीपी के बारे में। अभी ओईसीडी का एक प्रोडक्शन आई है, इसने प्रोडक्शन की है वर्ल्ड में जो जितनी भी कंट्री हैं उनकी जीडीपी की। तो इन्होंने बताया है कि 2023 और 24, मतलब इस साल और अगले साल भारत की जो ग्रोथ है जीडीपी की वो सबसे ऊपर रहने वाली है इन the world. तो दुनिया में सबसे तेज़ जीडीपी जो है वो हमारी ही बढ़ने वाली है। और अभी आपसे अभी 4-5 दिन पहले ही मैंने एक वीडियो और बनाया था, उसमें भी आपको दिखाया था जब जीडीपी के आंकड़े इंडिया के आए थे तो सबसे तेज़ बढ़ने वाली अर्थव्यवस्था हमारी भारत की ही थी। इन्होंने देखिए कहा है कि भारत, चीन और इंडोनेशिया ये तीन अर्थव्यवस्था विश्व में सबसे तेज़ी से ग्रोथ करने वाली हैं। तब तो बहुत छोटी जीडीपी है हमारी चाइना के सामने, लेकिन अगर ग्रोथ के हिसाब से देखें तो ग्रोथ रेट हमारा इस समय ज़्यादा है और अगले कुछ सालों तक ये तेज़ी से बढ़ती हुई अर्थव्यवस्था है हमारी और सबसे तेज़ बढ़ने की इसकी संभावनाएं हैं। इन्होंने देखिए 2023 के लिए भारत की जो जीडीपी ग्रोथ बताई है वो 6% बताई है। इसके अलावा सेकंड नंबर पर चाइना है, जिसकी जो जीडीपी ग्रोथ रेट रहेगी वो रहने वाली है 5.4% की। और लास्ट में बात करें इंडोनेशिया की तो इसकी जो ग्रोथ रहने वाली है वो रहेगी 4.7%। ओवरऑल अगर हम भारत की जीडीपी का जो अनुमान है उसकी अगर देखें हम तो अनुमान देखिए ओईसीडी ने 2024-25 मतलब अगले साल के लिए बताया है 7%, इस साल के लिए हमारा 6%, आरबीआई ने 6.5% रहने का जो अनुमान है वो जताया है, आईएमएफ ने 5.9% और बात करें वर्ल्ड बैंक की तो इसने बोला है कि 6.3%। कुल मिला के 6 से 6.5 के बीच हमारी जो जीडीपी है वो रह सकती है इस साल, और अगले साल 7% के आसपास हमारी जीडीपी जो है वो ग्रोथ करेगी। इसके अलावा भी अगर हम देखें तो 2040 तक बोला गया है कि भारत की जीडीपी जो है वो 27 से 28 ट्रिलियन डॉलर की हो सकती है, जो कि अभी सिर्फ और सिर्फ 3.5 ट्रिलियन डॉलर है। तो कुल मिला के कहने का मतलब ये है कि जब भी इन्वेस्ट करना है आपने तो लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करें, मार्केट में पैसा ज़रूर बनेगा, अच्छी कंपनी लें और लॉन्ग टर्म के लिए डाल के छोड़ दें। अगर यहाँ से देखें तो हमारा कम से कम भी नहीं तो 6 से 7 गुना जीडीपी हमारा आकार बढ़ने वाला है जीडीपी का, तो आप सोच सकते हैं कि कितना अच्छा पैसा हमारा शेयर मार्केट बना के हमें दे सकता है। तो देखिए, कहने का मतलब यही है कि किसी भी अच्छी कंपनी में पैसा डालना है और लॉन्ग टर्म के लिए डालना है, क्योंकि इंसान हो या शेयर मार्केट, जाना उसने एक दिन ऊपर की ओर ही है, तो ऊपर ही जाएगा, ये तो आपको सर्वविदित है, सब जानते हैं। तो बस लॉन्ग टर्म के लिए हमें पैसा किसी भी शेयर में लगाना है। बात कर लेते हैं अब हमारा urja global के बारे में। तो urja global जो है हमारा अभी दस रुपये साठ पैसे पर ट्रेड कर रहा है और कल बीस परसेंट का अपर सर्किट इसने लगाया है। फिलहाल देखिए, कंपनी जो है हमें सोलर प्रोडक्ट में कामकाज करते हुए दिखाई देती है। साथ ही साथ देखिए, कंपनी हमें रिन्यूएबल एनर्जी में कामकाज करते हुए दिखाई देती है, सोलर पैनल में काम करती है, इलेक्ट्रिक व्हीकल में काम करती है और अब जो है इसके ई रिक्शा और ई कार वगैरह भी इसके आने लगे हैं। आप यहाँ अगर देखें तो इसके ई स्कूटर हैं हमारे, इलेक्ट्रिक स्कूटर, इलेक्ट्रिक कार और ई रिक्शा वगैरह हैं इसके, जो हमारा जिसे टुक टुक बोलते हैं लोकल भाषा में, वो है। साथ ही साथ कंपनी ई कॉमर्स में भी अपना हाथ आजमा रही है। ई कॉमर्स, ई हेल्थ और बहुत सारी चीज़ें हैं जिसमें इसने अपना कामकाज फैला रखा है, डाइवर्सिफाई इसने अपना कामकाज किया हुआ है। साथ ही साथ अब जो है इसने टेस्ला के साथ जो बड़ी पार्टनरशिप की है, काफ़ी बूस्ट मिलेगा इससे उसको। पाँच सौ सत्तानवे करोड़ का छोटा सा मार्केट कैप, दस रुपये का करंट प्राइस है। पी देखिए कितना बड़ा है, तीन सौ चौंसठ। ये बहुत बड़ी डरावनी चीज़ है एक इसके अंदर, जिस कारण से अभी इन्वेस्टमेंट मेरे हिसाब से नहीं लगता कि इसमें करना चाहिए। बुक वैल्यू है तीन रुपये सत्ताईस पैसे की। कंपनी की अगर हम सेल्स देखें तो देखिए जो कभी 120 करोड़ की हुआ करती थी, सिर्फ उनतालीस करोड़ की अभी ये रह गई है बढ़कर, घटकर सॉरी। और इसमें अगर हम इसका नेट प्रॉफिट देखें तो जो नेट प्रॉफिट इसका माइनस में था एक लाख इक्यावन करोड़ का, ये बढ़ता हुआ हमें दिखाई दिया है और डेढ़ करोड़ का प्रॉफिट कंपनी कर रही है फ़िलहाल। तो बहुत ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, बहुत ज़्यादा अच्छा प्रॉफिट नहीं कर रही है, लेकिन ये है कि जो लॉस कर रही थी वो अब नहीं कर रही है, तो थोड़ा सा अच्छी चीज़ यहाँ दिखाई देती है। इसके अलावा अगर हम देखें इसके रिजर्व और बोरोइंग, तो देखिए रिजर्व है कंपनी के पास 118 करोड़ के और कर्जा है सिर्फ और सिर्फ छः करोड़ बासठ लाख का। कंपनी का अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न देखते हैं तो प्रमोटर्स के पास सिर्फ और सिर्फ 28 परसेंट है, जो कभी देखिए 32 परसेंट के लगभग हुआ करता था, ये घटकर रह गया है सिर्फ 28 परसेंट। और हमारा जो एफ आई आई हुआ करते थे वो बिल्कुल नील हो गए हैं अब इसमें से, और पब्लिक के पास रहा है अब बहत्तर परसेंट की होल्डिंग। तो यहाँ भी दिक्कत दिखाई देती है कंपनी में। ओवरऑल जो है देखिए कंपनी में अगर हम कहें कि इस जो ये न्यूज़ आई है इसके बेस पर अच्छा है, भाग रहा है, जिसने लिया है तो वो कल जाके अपनी प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं, क्योंकि लगता है कि हाँ कल भी ये अपर सर्किट मारेगा, लेकिन निकलने में ही भलाई है फ़िलहाल। जैसे ही फिर से ये सात आठ रुपये पर मिले तब इसमें थोड़ी सी बाइंग की जा सकती है।
और नो डाउट देखिए जो फ्यूचर है वो इलेक्ट्रिक का ही होने वाला है, इलेक्ट्रिक व्हीकल का होने वाला है। कंपनी अच्छा कर सकती है फ्यूचर में, लेकिन फ़िलहाल के हिसाब से बैलेंस शीट कोई अच्छे इंडिकेशन नहीं दे रही है, तो थोड़ा सा दूरी बना के रखें, या फिर अगर किसी ने ख़रीदना भी है तो वो थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी खरीद सकता है। देखिए ये मेरी पर्सनल राय है, कोई ख़रीदने या बेचने की सलाह नहीं है, इसको आप पर्सनल ना लें। अपना अपना अगर कुछ आपने इन्वेस्टमेंट करनी है नहीं करनी है वो आप एनालिसिस ज़रूर करें। ये मैं अपनी पर्सनल राय दे रहा हूँ। देखिए मैं रजिस्टर नहीं हूँ सेबी से, तो इसलिए सिर्फ मैं अपना व्यू इस पर दे रहा हूँ। तो कंपनी का जो फ्यूचर है हो सकता है मे बी अच्छा हो, क्योंकि कंपनी के पास कर्जा नहीं है, रिजर्व बहुत अच्छे हैं, लेकिन फिर भी फ़िलहाल अभी दूरी बना के ही रखने में फ़ायदा है। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। और हाँ देखिए सात आठ रुपये से थोड़ा एक्युमुलेट इसको किया जा सकता है, लेकिन दस रुपये आ गया है, बीस परसेंट का सर्किट कल भी मार सकता है, तो प्रॉफिट बुकिंग ज़रूर आएगी, तो इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। बात करें देखिए इसके टारगेट की, तो लंबे समय में अच्छे टारगेट हमारा सौ गुना तक भी पैसा कर सकता है। पाँच सौ करोड़ की अभी ये कंपनी है, अगर सौ गुना भी करती है तो पचास हज़ार करोड़ की कंपनी हो जाएगी ये। तो इतना एक जस्टिफाई है कि हाँ आने वाले आठ दस सालों में, बीस सालों में हो सकती है, लेकिन फ़िलहाल अच्छा नहीं दिखता है कुछ भी कंपनी में। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।